Hello friends and welcome back my YouTube channel AR educational hub. तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। जैसा कि मैं आपको बता दूं, झारखंड कंबाइंड का 2022 का एग्जाम सारा समाप्त हो चुका है। बीएससी नर्सिंग, एएनएम, जीएनएम और agriculture, साथ ही साथ वेटनरी की भी परीक्षा इस बार agriculture से अलग हुई थी, यानी agriculture और वेटनरी की परीक्षा दोनों ही अलग हुई थी। ठीक है, पहले क्या होता था कि agriculture और वेटनरी दोनों की परीक्षा एक साथ होती थी, बट इस बार बहुत अलग हुआ है, क्वेश्चन भी अलग था। बीएससी नर्सिंग का पेपर इस बार थोड़ा टफ था, agriculture का भी पेपर थोड़ा सा टफ था और इस बार वेटनरी का भी पेपर थोड़ा सा टफ था। क्या 2023 में होने वाला है इस बार और कैसे एडमिशन लेंगे, क्या प्रोसीजर रहेगा, क्या कुछ चेंजेस है, syllabus में कोई चेंजेस है, या फिर कैसे करें तैयारी कि इस बार हम लोग झारखंड कंबाइंड में एडमिशन ले लें। agriculture, BSc nursing, ANM, GNM जो भी आपका स्कोप है उसमें आप आसानी से एडमिशन ले सकते हो। उसके लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो मैं आपको बताने वाला हूं। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि इस साल 2022 में हमारा प्रदर्शन बहुत अच्छा है झारखंड कंबाइंड में। ठीक है, झारखंड कंबाइंड में अच्छा प्रोसेस इस, इस बार कुछ कुछ चेंजेस आए थे झारखंड कंबाइंड में, फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट ने इस बार परचम लहराया है और रैंक वन तक हासिल किया है, जिनको अभी वेटनरी मिला है, agriculture मिला है, पैरामेडिकल मिला है, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो इस साल कॉलेज गए हैं। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो जिन्होंने इस बार पढ़ाई शुरू की थी, पहले पढ़ाई नहीं हुआ था इलेवन ट्वेल्थ में, फिर भी इस बार पढ़कर भी उनका सिलेक्शन हो गया है। ठीक है, तो एक आपको अच्छी स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इस बार एग्जाम आपका जो है वो दिसंबर में नहीं होगा। ये चीज बिल्कुल नोट कर लीजिएगा कि दिसंबर में जो एग्जाम होना था वो एग्जाम दिसंबर में नहीं होगा, होगा इस बार, क्योंकि 2021 एंड 2022 में ये दोनों ही बार एग्जाम दिसंबर में हुआ है, मगर अब ये एग्जाम दिसंबर में बिल्कुल और बिल्कुल नहीं होगा। ये बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, ये एग्जाम जो है आपका जून या जुलाई में होगा, जून या जुलाई में एग्जाम होगा आपका। ठीक है, क्योंकि अभी अब जो पहले से जो पैटर्न था, जैसे कि आपका नीट का या फिर आईसीआर का, तो जो भी पैटर्न था वो सेम अब एप्लीकेबल होगा और जो भी अपना डेट है उसी पे होगा। तो इसलिए बिल्कुल ध्यान देना है कि जून या फिर जुलाई में आपका एग्जाम होगा। ठीक है, तो उसके लिए हमने एक बैच निकाला है जिसका नाम है बैच सामर्थ्य। ठीक है, बैच सामर्थ्य हमने स्टार्ट किया है, जो I think आपका एट फरवरी से स्टार्ट हुआ है, एट फरवरी से स्टार्ट हुआ है। एक दो डेमो टेस्ट भी है इसमें, मैथ्स वाले और बायो के लिए सेपरेट डेमो टेस्ट भी है इसमें। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता, जब तक आपका एग्जाम नहीं होता तब तक ये टेस्ट चलता रहेगा। ऐसा नहीं है कि भाई सब्सक्रिप्शन ले लिए हैं, अब एग्जाम का टेस्ट सारा कंप्लीट हो गया, अब पढ़ाई खत्म, ऐसा नहीं है। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता तब तक हम आपके साथ हैं बिल्कुल, और काउंसलिंग तक भी हम आपके साथ हैं जब तक आप कॉलेज नहीं पहुंच जाते। तो इतना कुछ आपको मिल रहा है। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना है, आपको ज्वाइनिंग लेना है। जैसे जैसे कि मैंने टेस्ट, जो Test Series है इस बार मैंने Test Series ऐड किया है उसमें, प्लस उसमें कुछ नोट्स ऐड किया है, और जो पर्सनल गाइडेंस होता है, जितना मेरे से हो पाएगा कि मैं आपको गाइड कर पाऊँ कि किस तरह से पढ़ना है, क्या करना है, क्या स्ट्रेटेजी बनानी है जिससे आप 2023 का एग्जाम आराम से क्रैक कर सको, किस तरह का पेपर हो सकता है, पैटर्न क्या हो सकता है, ये सारा कुछ आपको मिलेगा हमारे इस बैच सामर्थ्य में, ठीक है। तो ये आपको ओनली टोटली मिलने वाला है अभी 499 में, ठीक है, जिसका कॉस्ट मैंने रखा है 649, जो अभी लेने पे आपको लगेगा 499, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या है सोच रहे हैं कि भाई अभी क्या करें कि जब एग्जाम आएगा तब लेंगे, एक महीना पहले दो महीना पहले ले लेंगे, अभी क्या जरूरत है। तो भाई पैसा उस टाइम वही लगना है, सब्सक्रिप्शन चार्जेस वही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएगा। और ये 499 ओनली आपका ट्वेंटी एट फैब तक है, ठीक है, ओनली आपका 28 फैब तक आपका लगने वाला है 499, उसके बाद आपका 649 ही लगेगा। इसलिए बेटर है कि अभी ले लो। और ये ऐसा कोई फोर्स नहीं है कि अभी जबरदस्ती ले लो, आपको ले लेना है, लेना ही पड़ेगा, इसके अलावा आपको तैयारी नहीं हो सकती, तो ऐसा नहीं है। लेने का मेरा मतलब ये है कि अभी से अगर आप टेस्ट देते हो तो एग्जाम तक तो मैं बिल्कुल और बिल्कुल कहता हूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ये कंफर्म है। अगर आप रेगुलरली टेस्ट देते हो, टेस्ट में अच्छा स्कोर कर रहे हो, तो मैं 100% गारंटी लेता हूं कि आप अच्छा स्कोर कर पाओगे और एडमिशन हो जाएगा। बट अगर आप सोचोगे कि एग्जाम से एक महीना पहले हमने तैयारी करना शुरू, शुरू करें, सर अब नहीं हो रहा है, सर परेशान हो रहे हैं, तो भाई बहुत दिक्कत है। इसलिए बिल्कुल अभी से प्रिपरेशन शुरू करनी है, किस तरह से पढ़ना है, क्या स्ट्रेटेजी होगा, सिलेबस वाइज लगभग मैं दो दो सिलेबस टेस्ट करता हूँ, फिर जब ये फिर तीन तीन सिलेबस होगा, चार चार सिलेबस होगा, पांच पांच सिलेबस होगा, एक बार फुल सिलेबस होगा, दो बार फुल सिलेबस होगा। तो इस तरह से ये बहुत सारा जो टेस्ट होगा, समझ लीजिए कि एक चैप्टर में से आप लगभग ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन कर रहे हो, तो भाई समझ लो वो क्वेश्चन पूरा क्लियर है, वो पूरा चैप्टर ही क्लियर है आपका। तो ये चीज मैटर करता है, ठीक है। तो अगर आपको तैयारी करनी है झारखंड कंबाइंड की तो बिल्कुल आप इस पे जा सकते हो, और बताने की जरूरत नहीं है कि हमारा Test Series कितना अच्छा है और क्या है, क्योंकि बाकी जो भी स्टूडेंट आप Telegram Join कर लो, वहां पर आपको खुद मिल जाएगा गाइडेंस कि बाकी स्टूडेंट ने क्या किया था जो सिलेक्शन हुआ उनका, ठीक है। तो बिल्कुल आपको अगर ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर लीजिए 28 फैब से पहले, ठीक है। देखिए पैटर्न कुछ भी चेंज इस बार नहीं होने वाला है, पैटर्न जो है वही सेम रहेगा, सिलेबस बिल्कुल सेम रहेगा, इलेवन ट्वेल्व का ही क्वेश्चन रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा, और क्वेश्चन आपका बिल्कुल एक नंबर, एक जो एक वन मार्क्स का होता है वही होने वाला है, कोई खास इसमें चेंजेस नहीं है। तो जो भी आपको यूट्यूब चैनल या फिर जो भी अदर वेबसाइट पे आपको पता चल रहा है कि सिलेबस कम हो गया है, सिलेबस चेंज हो गया है, कुछ ये पढ़ लो, इंपॉर्टेंट ये है, तो ऐसा कुछ नहीं है, पढ़ना सभी है क्योंकि सभी में से क्वेश्चन आना है। प्रीवियस ईयर बहुत सारे हमारे चैनल पे अपलोड हैं, प्रीवियस ईयर आप देख सकते हो। कुछ प्रीवियस ईयर मैं भी आप लोग के लिए और अपलोड कर दूंगा जो आप लोग को हेल्पफुल है, जैसे कि 2022 के हैं, अ, 2021 के होंगे, बीएससी नर्सिंग के, एग्रीकल्चर के, सारे मैं आप लोग को दे दूंगा, तो ये बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग इस Test Series को ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि telegram में ही आपको सारे अपडेट मिलेंगे, इसलिए बिल्कुल टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।